profession income का पहला क्वेश्चन है मेरा। इससे पहले हम लोग सिर्फ थ्योरी समझ पाए थे। देखो, कभी भी हम profession इनकम निकालेंगे तो कल हम आपको बताएं कि देखो जब भी किसी का profession इनकम निकालना है, आपका पहला स्टेप होगा कि आपके क्वेश्चन में क्या इंफॉर्मेशन दिया है, सबसे पहले यहां से शुरू करो। हो सकता है कि आपके क्वेश्चन में रिसीप्ट एंड पेमेंट दे दे, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट दे दे, या फिर आपको क्वेश्चन में कैश बुक बना के दिया रहे, इनमें से कुछ भी हो सकता है। अगर क्वेश्चन में कैश बुक दिया है या क्वेश्चन में रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट बना के दिया है तो इन दोनों का सॉल्यूशन एक जैसा होता है, क्योंकि कैश बुक हो या रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट हो, ये दोनों एक्चुअल बेसिस पर होता है। जो पैसा हम रिसीव किए होंगे वो डेबिट में होगा और जो पेमेंट हम किए होंगे वो क्रेडिट में होगा। Income and expenditure account accrual basis पर बनता है। इसमें रिसीव, रिसीवेबल, पेड और पेबल सारा आइटम उसमें आपको मिलेगा। यानी क्वेश्चन, न्यूमेरिकल क्वेश्चन की हम शुरुआत करें तो हम हर एक स्टेप आपको पिछले क्लास में हम इससे पहले हर एक चीज हम तुमको समझा चुके हैं। अब जैसे ही इस क्वेश्चन पे जाओगे, सबसे पहला काम होगा कि क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है पहले ये देख लो। आपके सामने जो क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें क्या दिया हुआ है देखिए तो रिसीप्ट एंड पेमेंट बना हुआ है कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर क्या बना हुआ है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बना के दिया हुआ है। कह रहा आपसे श्री एन सी शर्मा जिनका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बना के दिया हुआ है, तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट जहां दिया हुआ है इसका मतलब कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट है, इसका मतलब ये अक्रूवल बेसिस पर बनता है, अक्रूवल बेसिस पर बन रहा है। और दूसरा चीज हम आपको बताए थे कि देखो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट कौन सा अकाउंट होता है, नॉमिनल अकाउंट होता है। नॉमिनल अकाउंट होने की वजह से इसका जो भी एक्सपेंसेस होगा वो कहां लिखेगा, डेबिट, और जो इनकम होगा वो कहां लिखेगा, क्रेडिट साइड। और इससे रिलेटेड यानी इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट से रिलेटेड रूल्स आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट कैसे बनता था, ये रूल आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, क्योंकि ये प्रॉफिट लॉस सरप्लस वगैरह आता कैसे वो आपको मालूम होना चाहिए। क्योंकि अगर आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट आता ही नहीं है, इसका मतलब कि आपको क्वेश्चन कम समझ में आएगा। इसलिए कल इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट कैसे पढ़े थे वो हम ऑलरेडी पहले देख चुके हैं। देखिए अब क्या करना है इस क्वेश्चन में, हम जैसे पहले बिजनेस इनकम में हम किसको बेस मानते थे, नेट प्रॉफिट को बेस मानते थे, तो नेट प्रॉफिट की जगह पर ही यहां पर ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट बनाते थे तो नेट प्रॉफिट लिखते थे, और नेट प्रॉफिट का ही एक रिप्लेसमेंट यहां क्या निकलता है, इसमें सरप्लस निकलता है, क्योंकि ये ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट नहीं है, ये कौन सा अकाउंट है, हमारे लिए इनकम एक्सपेंडिचर है। हम ध्यान रखेंगे कि इसमें हम नेट प्रॉफिट को बेस नहीं मानते, सरप्लस को बेस नहीं मानते, इसको लेना ही नहीं है, इग्नोर करिए, कोई मतलब नहीं है इससे।
ये सरप्लस कब आया होगा? सारे इनकम को ऐड करने के बाद और सारे एक्सपेंसेस को माइनस करने के बाद सरप्लस आया होगा। और हम जब अब कह रहे हैं कि सरप्लस इसमें लेना ही नहीं है, जब हम पीजीबीपी में बिजनेस इनकम निकालते थे तो हम क्या करते थे, नेट प्रॉफिट को बेस मानते थे। और नेट प्रॉफिट कब आया होगा? सारे इनकम को ऐड करने के बाद। तो इनमें से कोई ऐसा इनकम जो बिजनेस इनकम नहीं था तो हम उसको उल्टा क्या करते थे, माइनस करते थे। यानी इनकम जो not allowed होता था हम उसको क्या करते थे, माइनस करते थे। और एक्सपेंसेस माइनस करने के बाद ये सरप्लस आया होगा, तो कोई ऐसा एक्सपेंसेस जो अलाउ नहीं है हम उसको उल्टा क्या करते थे, प्लस करते थे। यहां ऐसा कोई सीन नहीं होने वाला है क्योंकि हम बिजनेस इनकम नहीं पढ़ रहे हैं, हम profession इनकम पढ़ रहे हैं। यहां आपको क्या करना है, सीधा सीधा चलना है। यानी इस इनकम को देखकर, इस इनकम को देखकर, ये इनकम है कि एक्सपेंसेस है, इनकम है, तो इस इनकम को देखकर आपको लगता है कि अगर ये profession इनकम है तो आप सबको एकदम इज्जत से क्या कीजिएगा, प्लस कीजिएगा अलग से, इसमें कोई चीज उल्टा नहीं करना, सीधा सीधा चलना है एकदम। यानी ये इनकम है, इसको पढ़कर अगर लगता है कि यह business income, sorry profession income है, ऐड कर लेंगे। और इस एक्सपेंसेस को देखकर अगर आपको लगता है कि ये एक्सपेंसेस है profession से रिलेटेड एक्सपेंसेस, सबको एक एक करके बारी बारी से बारी बारी से क्या कर लेना, माइनस कर लेना। Is equal to जो रिजल्ट आएगा निकल गया इनकम, काम खत्म। इतना ही दिमाग लगाना है, इससे ज्यादा कोई मेहनत नहीं करना है। समझ में आ गया बात? बस इनकम को ऐड करो और एक्सपेंसेस को माइनस करो, नेट प्रॉफिट आ जाएगा। लेकिन इनकम और एक्सपेंसेस को ऐड करते समय हम कल आपको इस बात को बोले थे कि देखो बाबू बहुत अच्छे से ध्यान रखना कि सबसे पहले कि profession क्या है, क्योंकि डॉक्टर का इनकम चार्टर्ड अकाउंटेंट के इनकम से कभी मैच नहीं खाएगा। दोनों का सोर्स ऑफ इनकम अलग है, दोनों का सोर्स ऑफ एक्सपेंडिचर भी अलग है। डॉक्टर और लॉयर का इनकम और एक्सपेंडिचर सेम नहीं हो सकता, दोनों का profession अलग है तो इनकम एक्सपेंडिचर भी अलग होगा। कल हम आपको बोले कि जब भी आप न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाओगे तो किसी भी क्वेश्चन को पढ़िए तो पहले देखना कि profession क्या है, काम क्या कर रहा है। इस क्वेश्चन में देखिए क्या हुआ। क्वेश्चन नंबर 14 की शुरुआत अगर हम करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 14 कहता है Shri NC Sharma is a chartered accountant. NC Sharma एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है। चार्टर्ड अकाउंटेंट अगर हैं तो बोल रहा उनका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट 31 मार्च का बनाकर इस तरह से दिया हुआ है। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट का इनकम है तो आपको एक सीए के पॉइंट ऑफ व्यू से ही सोच के चलना है। आप ना जस्ट ये एज्यूम करना कि हम एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं तो मेरा सोर्स ऑफ इनकम क्या हो सकता है, profession इनकम, कोई और इनकम की बात नहीं कर रहे। अगर हम एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं तो हम बैंक में पैसा जमा करके रखे होंगे, उस पर इंटरेस्ट मिला।
इंटरेस्ट हमको मिला, मेरा ही इनकम है, लेकिन ये मेरा profession इनकम थोड़ी ना है, तो अदर सोर्स में आएगा। हम एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, पैसा था, शेयर्स खरीद लिए थे तो डिविडेंड मिला। अरे भाई डिविडेंड मिला, लेकिन ये अदर सोर्स का इनकम है। पैसा था, घर बना दिए और किराए पे लगा दिए, पैसा मिला, इनकम तो है, लेकिन वो तो हाउस प्रॉपर्टी इनकम है ना। हम एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, हम प्रोफेशनल सर्विसेज के साथ साथ किसी कंपनी में भी काम करते हैं, पार्ट टाइम जॉब करते हैं, तो जॉब से जो पैसा हमको मिल रहा है वो तो सैलरी चैप्टर में टैक्सेबल होगा। हमको ये देखना है कि जो प्रोफेशनल सर्विस हम दे रहे हैं उससे मेरा कौन सा इनकम हो रहा है। अगर प्रोफेशनल सर्विसेज से रिलेटेड इनकम है तो बस सीधा सा हम आपको बोलते चले जा रहे हैं। ये मेरा पहला क्वेश्चन है, इसलिए तुमको टाइम लगेगा, इसके बाद आपको कभी समझाने का जरूरत नहीं है। अगर आप कल वाला जान रहे हैं और आज वाला क्लास अगर आप बहुत अच्छे से समझ रहे हैं तो दोनों क्लास के बाद तुमको तीसरे क्लास के बाद प्रोफेशनल इनकम एकदम बहुत स्पीड से बनेगा। देखो तो जरा, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए इनमें से कौन सा इनकम तुमको लग रहा है कि एक प्रोफेशनल इनकम है? जैसे देखिए ऑडिट फीस है, ये अलाउड कि not allowed, तो लिखेंगे। गिफ्ट मिला है फादर इन लॉ, ससुर जी से गिफ्ट मिल गया, तो क्या वो गिफ्ट पिताजी से मिले, ससुर से मिले, साला से मिले, गिफ्ट तो गिफ्ट है ना, तो गिफ्ट क्या प्रोफेशन इनकम है? नहीं। हाँ, अगर ये गिफ्ट उन्हें किसी कंपनी से मिलता तब वो प्रोफेशन इनकम में ट्रीट हो सकता था। इसका मतलब कि इसको लिखना है। डिविडेंड मिला है, अब वो ग्रॉस हो चाहे नेट हो, डिविडेंड अदर सोर्स का पार्ट है, ठीक है, या कैपिटल गेन में जाएगा, दिखाएंगे, अभी तो हम फिलहाल पढ़े नहीं capital gain. Profit on sale of investment, investment मतलब असेट होता है, तो असेट को बेच दिए तो ये किस में जाएगा? अदर सोर्स में जाएगा या फिर कैपिटल गेन, अभी फिलहाल पढ़े ही नहीं तो कैसे जानते हैं, लेकिन असेट को बेच दिए तो कैपिटल गेन में जा सकता है। तो ये कैपिटल गेन है, ये कैपिटल गेन या अदर सोर्स होगा, ये अदर सोर्स होगा, मतलब इसमें से इनकम का सोर्स कितना है मेरे लिए, सिर्फ एक ऑडिट फीस। तो जब आप इस इनकम के लिए फॉर्मेट तैयार करेंगे, तो जब आप फॉर्मेट तैयार करेंगे तो ऊपर लिखेंगे income from profession of mister N C Sharma, bracket में लिखिएगा चार्टर्ड अकाउंटेंट, और इनकम के नाम पर सिर्फ लिखना होगा क्या, ऑडिट फीस। तो ये 3,70,500 का ऑडिट फीस लिखिएगा। इनकम के नाम पर सिर्फ एक ही चीज हो गया। अब यहां पे लिख देना एक्सपेंसेस अलाउड, बस एक एक करके एक्सपेंसेस माइनस करते चले जाएंगे। एक्सपेंसेस के नाम पर देखिए तो क्या क्या हो सकता है, ऑफिस एक्सपेंसेस अलाउड कि not allowed, allowed है, क्या करिएगा, माइनस कीजिएगा, ऐड कीजिएगा, भूल जाइए पुराना वाला दिन।
एम्प्लॉइज का सैलरी है, अलाउड है, क्या करिएगा? माइनस। बोरा बुक्स पे पैसा खर्च किए, लिखा अदर देन एनुअल पब्लिकेशंस। इसका मतलब क्या हुआ? देखो जो बुक एनुअल पब्लिश्ड होता है, है ना, ऐसा किताब जो पब्लिश्ड होता है एनुअली, उस पे डेप्रिसिएशन होता है हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना। जो बुक एनुअल होगा, ध्यान रखना, बुक जो एनुअल पब्लिश्ड हो रहा है उसमें डेप्रिसिएशन चार्ज होगा एट द रेट कितना परसेंट? हंड्रेड परसेंट चार्ज होगा। Like income tax and law का बुक, आप जिस Income Tax की किताब को पढ़ रहे हो, कल सरकार ने एक फरवरी दो हज़ार तेईस को बजट पास किया और बजट पास करके पूरा Income Tax का रूल ही हिला दिया। तो जिस Income Tax की बुक से आप अभी पढ़ रहे हो, अगले साल उस Income Tax का बुक का कोई डिमांड मार्केट में होगा? खत्म हो जाएगा, क्योंकि लॉ चेंज हो गया। जहां लॉ चेंज हुआ मतलब इस बुक का वैलिडिटी लाइफ कितने साल हुआ? एक साल। एक साल बाद जस्ट ये क्या होगा, एक वेस्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। हाँ, पुराना रेफरेंस देखने के लिए हम कुछ देख सकते हैं, अलग बात है, लेकिन कहीं ना कहीं ये बुक जो है अब रिलायबल नहीं होगा, क्योंकि हम पढ़ेंगे कुछ और, रूल चेंज हो गया कुछ और। तो ऐसे में ध्यान रखिएगा, लॉ और टैक्स से रिलेटेड बुक्स, इसका लाइफ होता है एक साल, और एक साल में उसका वैल्यू हो जाता है जीरो। इसका मतलब कि उस पर डेप्रिसिएशन कितना परसेंट लग जाएगा? हंड्रेड परसेंट लग गया। लेकिन लॉ और टैक्सेशन के अलावे अगर कोई बुक्स है जिसका पब्लिशर, जिसका है ना एनुअली कहीं ना कहीं पब्लिश नहीं होता, लाइफ टाइम चलता है, जैसे अकाउंट्स का बुक है, है ना, बिजनेस लॉ का बुक है, या फिर और किसी तरह का बुक है जो एनुअल पब्लिश नहीं होता, सालाना नहीं छपता, तो उस केस में है ना डेप्रिसिएशन उस केस में कितना हो जाएगा? फोर्टी परसेंट पर एनम जो है वो डेप्रिसिएशन चार्ज होता है। इस बात को ध्यान रखना है। यानी एनुअल पब्लिकेशन है तो हंड्रेड परसेंट, और एनुअल अगर बुक पब्लिश नहीं होता है तो उस बुक पर डेप्रिसिएशन लगता है कितना परसेंट? फोर्टी परसेंट। इस बात को ध्यान रखिएगा। अब देखिए यहां क्या बोला आपसे क्वेश्चन में, बुक्स, बुक कितने का खरीदे? पांच हजार पांच सौ का। तो पांच हजार पांच सौ का अगर किताब खरीदते, अगर ये एनुअल पब्लिश्ड होता तो ये हंड्रेड परसेंट मेरे लिए एक्सपेंसेस मानते हैं, और इस पूरा का पूरा पैसा इस एक्सपेंसेस में क्या करते हैं हम, माइनस करते हैं, ठीक। लेकिन ये बुक एनुअल पब्लिश्ड नहीं होता है, अदर देन एनुअल पब्लिश्ड। इसका मतलब कि ये बुक पचपन सौ का खरीदे तो क्या एक साल में खर्चा हो गया ये? नहीं। तो आप क्या करोगे, लिखोगे डेप्रिसिएशन ऑन बुक, और इस बुक पे डेप्रिसिएशन कितना लगाएंगे, फोर्टी परसेंट, यानी पचपन सौ का चालीस परसेंट निकालिएगा, जो अमाउंट आएगा वही पैसा आपके लिए एक्सपेंसेस है, ना कि पूरा बुक एक्सपेंसेस है। इसमें बुक को क्या ट्रीट किया जाएगा, असेट ट्रीट किया जाएगा। तो पचपन सौ का चालीस परसेंट डेप्रिसिएशन ऑन बुक, और जो अमाउंट आएगा वही आपके लिए एक्सपेंसेस होगा। तो यहां लिख दीजिएगा डेप्रिसिएशन ऑन बुक, कितना परसेंट, फोर्टी परसेंट, खत्म। इसके बाद देखिए लिखा हुआ पर्सनल एक्सपेंसेस तीन लाख दो हजार। पर्सनल एक्सपेंसेस है तो पर्सनल एक्सपेंसेस क्या हो जाएगा, अलाउड होगा कभी भी? तो पर्सनल एक्सपेंसेस कहीं ना कहीं इसमें क्या है, नॉट अलाउड एक्सपेंसेस है। लेकिन देखेंगे अभी कि अगर शायद नीचे कुछ इन्फॉर्म कर दे तो फिर वो बात की बात है, ऐसे तो फिलहाल नॉट अलाउड है। डोनेशन दिए हम लोग एनडीएफ में, एनडीएफ का मतलब क्या होता है, नेशनल डिजास्टर फंड हम दे सकते हैं, है ना, या नेशनल डिफेंस बॉन्ड फंड भी होता है, लेकिन एनडीएफ वर्ड का मतलब नेशनल डिजास्टर फंड में हम पैसा डोनेट किए। देखो नेशनल डिजास्टर फंड में अगर आप पैसा डोनेट करते हो तो ये पूरी तरह से एग्जेम्प्ट आइटम होता है, हम इसका एग्जेम्पशन ले सकते हैं। तो अब इसका एग्जेम्पशन ही मिल जाएगा तो फिर टैक्सेबल इनकम में ऐड करके या लेस करके बेनिफिट है नहीं, तो इसको इग्नोर करो। इंटरेस्ट भरे, ये इंटरेस्ट किस बात का है, कुछ बोला आपको? नीचे जा, हाँ पूरी तरह से, या फिर आप इसको यहां पे अगर आप इसको एक्सपेंसेस को यहां अगर माइनस कर दोगे तो फिर एग्जेम्पशन तो नहीं ले सकते ना हम फिर, क्योंकि हम ऑलरेडी यहां क्या कर लिए, माइनस कर लिए एक्सपेंसेस मान करके, तो फिर एग्जेम्पशन कैसे लोगे? तो अगर हम आज उसको इग्नोर करेंगे तो मेरा प्रॉफिट क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा। तो कल को जब हम टोटल इनकम निकाल लेंगे तो लास्ट में हम उसका क्या कर सकते हैं, एग्जेम्पशन ले सकते हैं। इसीलिए इसको क्या करना है अभी फिलहाल इग्नोर करना, ताकि हम उसका एग्जेम्पशन ले सके, नहीं तो फिर एग्जेम्पशन ही नहीं क्लेम कर पाओगे फिर तो। इसके बाद देखिए लिखा हुआ है इंटरेस्ट, इंटरेस्ट सात सौ रुपया, ये पेड है कि रिसीव है? पेड है, एक्सपेंडिचर साइड है, मतलब इंटरेस्ट हम क्या कर रहे हैं, पे कर रहे हैं। अब देखो ये इंटरेस्ट किस बात का हम पे कर रहे हैं, अभी फिलहाल आपको मालूम है, नीचे जा करके क्लियरिफाई करेगा। और अगर नहीं किया क्लियर नहीं बोला, इस इंटरेस्ट के बारे में कुछ बोला ही नहीं मान लीजिए, तब क्या कीजिएगा, अलाउड एक्सपेंसेस मान लीजिएगा। ये एज्यूम कर लिया जाएगा कि ये इंटरेस्ट लिया गया था तो लोन लिए होंगे, किसके लिए, profession के लिए लोन लिए होंगे, उसी का इंटरेस्ट हम भर रहे हैं। तो अगर ये इंटरेस्ट बोल दिया कि किसी और का घर बनाए थे इधर उधर तो ठीक है, तब तो वो not allowed है। लेकिन अगर ये बिजनेस से रिलेटेड है तो हमको इसको क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि बिजनेस से रिलेटेड लोन लिए होंगे हम, profession से रिलेटेड, तो इस पैसे को भी अलाउड मान के क्या कीजिएगा, minus. Income tax not allowed होता है। कार एक्सपेंसेस, तो देखना होगा कि कार का इस्तेमाल कहाँ होता है। अगर इस कार का इस्तेमाल बिजनेस और profession के लिए होता है तो ये एक्सपेंसेस क्या होगा, अलाउ होगा, माइनस करेंगे। कार का इस्तेमाल अगर पूरा पर्सनल यूज होता है तो ये फिर not allowed होगा, इग्नोर कर देंगे। इसके बाद इस सरप्लस का तो कोई काम ही नहीं होता है, इग्नोर कर दिए। चलो अब नीचे हम लोग क्लियरिफाई करते हैं कि क्या क्या दिया हुआ। देखिए क्या लिखा है, you are required to compute his profession income for the assessment year 22-23 considering the following points. देखिए अब क्या लिखा है। नंबर 1 कह रहा है the car is used equally in the office and personal purpose, है ना, and allowed depreciation for the official work rupees 500। Question कह दिया कि जो कार आप इस्तेमाल करते हो इक्वली ऑफिशियल और पर्सनल दोनों के यूज के लिए करते हो। तो देखिए कार से रिलेटेड एक्सपेंसेस कितना था, 2000, इसका मतलब 1000 इसका पर्सनल एक्सपेंसेस है, 1000 इसका क्या है, ऑफिशियल एक्सपेंसेस है। तो हमको यहाँ एक्सपेंसेस अलाउड लिखना है ना, तो कार का एक्सपेंसेस इसमें अलाउड कितना हो जाएगा, 1000 हो जाएगा। अच्छा बोला इस कार पे डेप्रिसिएशन लगता है कितना, 500, और बोल दिया कि ये डेप्रिसिएशन क्या माना जाएगा, ऑफिशियल वर्क माना जाएगा। तो डेप्रिसिएशन ऑन कार 500 रुपीज, ये भी क्या कीजिएगा, माइनस कर लीजिएगा। कितना, आधा की पूरा, पूरा ही कर लेना क्योंकि बोल दिया आपको, तो उसके साथ चलना है। इसके बाद बोला 1000 domestic servant salary is included in the employee salary. देखिए एम्प्लॉय का सैलरी कितना था, 5000, बोला 5000 हम अलाउड मान के क्या किए थे, माइनस किए थे ना पहले, तो बोल रहा नहीं 5000 माइनस नहीं होगा क्योंकि इस 5000 में 1000 रुपया मेरे जो घर का नौकर था उस पे हम खर्च करते हैं, मतलब बिजनेस में खर्च कितना करते हैं, 4000। तो जहां 5000 माइनस कर रहे थे वहां क्या करोगे, 4000 माइनस करोगे।
आगे थर्ड करा, loan has been taken for the personal purpose. ले लोन लिया गया था किस बात के लिए? पर्सनल पर्पस के लिए लोन लिया गया था। इसका मतलब है कि जो इंटरेस्ट हम भर रहे थे, जिसको हम माइनस किए थे अलाउड मानकर, अब इसको माइनस क्या करना है? नहीं करना है। क्यों? क्योंकि ये लोन पर इंटरेस्ट कौन सा वाला था? पर्सनल। लोन जब पर्सनल तो इंटरेस्ट भी क्या होगा? ये पर्सनल, प्रोफेशनल तो नहीं हो सकता। मतलब अब ये इंटरेस्ट ऑन लोन मेरा अलाउ नहीं हुआ, मतलब हम माइनस नहीं करेंगे। इसके बाद अलाउड करना है डेप्रिसिएशन को बुक्स पर कितना परसेंट? फोर्टी परसेंट। नहीं भी कहता तो हम उतना करते, तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। यानी ओवरऑल अगर हम इस पूरे क्वेश्चन का रिव्यू देखें और हम जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहते हैं तो सबसे पहले तीन लाख सत्तर हजार आपका इनकम हो गया, तो तीन लाख सत्तर हजार ऐड करोगे। <clears throat> इसमें से एक्सपेंसेस अलाउड के नाम पर एक एक्सपेंसेस दस हजार माइनस करोगे। एम्प्लॉय का सैलरी पांच हजार नहीं बल्कि माइनस कितना करना है? चार हजार, क्योंकि एक हजार तो पर्सनल एक्सपेंसेस है, माइनस हो गया। इसके बाद बुक खरीदे थे, बुक्स परचेज किए थे, तो पचपन सौ का चालीस परसेंट निकालिएगा और डेप्रिसिएशन निकल जाएगा तुम्हारा कितना? बाईस सौ। ये वाला पैसा माइनस हो जाएगा डेप्रिसिएशन ऑन बुक, है ना, ऑन बुक बाईस सौ ही लिखे मालिक। डेप्रिसिएशन ऑन बुक के बाद कार एक्सपेंसेस देख रहे हो, तो दो हजार नहीं होगा, कितना होगा? एक हजार माइनस हो जाएगा, क्योंकि एक हजार रुपया हम खर्च कहाँ के लिए किए थे? पर्सनल यूज के लिए किए थे, तो एक ही हजार बिजनेस के लिए यूज हो जाएगा। और इस कार पर डेप्रिसिएशन का पैसा पूरा किसके लिए था? ऑफिशियल यूज था, तो डेप्रिसिएशन ऑन कार ये पैसा हम माइनस करेंगे और बाकी क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। बन गया यहां तक। तो इतना कर लोगे तो ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है ये निपटा देंगे आप, इतना ही सॉल्यूशन है इसमें। हाँ देखिए, डोनेशन का सर ट्रीटमेंट क्यों नहीं किए हम, डोनेशन को क्यों इग्नोर किए, बात समझना, अगर आपके अंदर कंफ्यूजन है तो देख लो। कहाँ गया ये है ना, देखिए एनडीएफ है। एनडीएफ का मतलब क्या होता है? नेशनल डिजास्टर फंड रखा गया। नेशनल डिजास्टर फंड का मतलब समझते हैं, भारत में कई सारे स्टेट में कभी बाढ़ आ गया, कभी सुनामी आ गया, कभी कहीं सुखाड़ आ गया, कोई महामारी आ गया, कभी कोरोना आ गया, कुछ तरह का चीज आ गया। तो भारत में ये समस्याएं, इतने बड़े देश में ये सब सब समस्या कॉमन है। तूफान उठेगा, उड़ीसा बर्बाद हो जाएगा, बाढ़ आएगा पहले बिहार बर्बाद हो जाएगा। तो कहने का मतलब कि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट इसका तैयारी बाढ़ आए चाहे नहीं आए पहले से करता है। तो इसके लिए एक फंड बनाकर रखा है जिसको हम बोलते हैं नेशनल डिजास्टर फंड, ठीक है ना। नेशनल डिजास्टर फंड में कोई भी आदमी, कोई भी बिजनेस अगर पैसा कंट्रीब्यूट करता है, इसका मतलब क्या ये कंट्रीब्यूशन आपका अपने लिए है, अपने देश के लिए है। जब भी ध्यान रखना है कि हम नेशनल डिजास्टर फंड में पैसा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, जमा कर रहे हैं, तो इस जमा करने का प्रेरणा लोग को कहां से आएगा? जब तक सरकार आपको एक लॉलीपॉप ना दे तब तक आप जमा करोगे उसमें पैसा, तब तक देशभक्ति तो नहीं जगेगा। लेकिन सरकार आपसे ये कहे कि अगर आप नेशनल डिजास्टर फंड में अगर पैसा जमा करोगे तो हम आपको टैक्स में छूट देंगे, रिलीफ देंगे, तो फिर कहीं ना कहीं आपका मन होगा कि यार एक हम धर्म कर्म भी कर लेते हैं और दूसरा एडवांटेज हमको मिलेगा कि टैक्स में भी क्या होगा, छूट मिले। ऐसे भी सरकार मेरे से टैक्स ले ही लेगा, तो सरकार को टैक्स देने से अच्छा है कि जहां हम चाहते हैं हम वहां रिलीफ पहुंचाएं। मान लीजिए कोविड आ गया, आप बहुत लोगों को देख रहे हैं परेशानी में, आप किसी को जाके मदद नहीं करना चाहते, तो एक काम करो नेशनल डिजास्टर फंड में पैसा डाल दो। कहीं बाढ़ आ गई, आपको देख के बहुत तकलीफ है, एक काम करो आपके पास समय नहीं है उनका मदद करने के लिए, पैसा दे दो, मदद हो जाएगा। और दूसरा बेनिफिट आपको क्या दे रहा है गवर्नमेंट, कि उसको टैक्स में एग्जेम्पशन भी दे रहा है। अब देखिए कि आप एनडीएफ का जो पैसा था 500 रुपया, आप उसको इग्नोर क्यों किए, क्यों हम माइनस नहीं किए? इसलिए माइनस नहीं किए कि देखो क्या हुआ, हम नेट प्रॉफिट में से पहले नेट प्रॉफिट निकालेंगे, दो सिनेरियो है, हाँ नेट प्रॉफिट निकालेंगे कब, इनकम ऐड करने के बाद और जो एक्सपेंसेस अलाउड था उसको माइनस करने के बाद जो आएगा वो आपका नेट प्रॉफिट कहलाएगा। एक बारी अगर आप नेट प्रॉफिट निकाल लिए, बार बार हम बोल रहे हैं नेट प्रॉफिट कब आया, इनकम को जोड़ने के बाद और सारे एक्सपेंसेस अलाउड वाले को माइनस करने के बाद जो इनकम आएगा उस नेट प्रॉफिट को क्या लिखोगे। नेट प्रॉफिट निकलने के बाद हम इसका डिडक्शन ले सकते हैं, है ना, अंडर सेक्शन 80 के अंदर, है ना, हम उसका डिडक्शन ले सकते हैं कि भाई सरकार को हमने नेशनल डिजास्टर फंड में पैसा रिलीफ के लिए दिया है तो भाई उसका तो छूट हमको चाहिए। अब आप अपनी प्रॉफिट में से इस एनडीएफ के पैसे को क्या करोगे, माइनस करोगे, और माइनस करके जो पैसा आएगा यही आपका टैक्सेबल income from profession कहलाएगा। तो आपको इस पैसे पे टैक्स देना है। अब आप कह रहे हैं कि इसको क्यों नहीं घटाएं, जब हम इसको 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 घटा रहे थे तो इसको भी तो घटाना चाहिए था। देखिए क्या होगा, अगर हम नेट प्रॉफिट लिखे कौन सा वाला? ये वाला ऑडिट फीस, इसको लिखें। अब हम एक्सपेंसेस को क्या कर रहे थे, माइनस कर रहे थे, तो एक्सपेंसेस को माइनस करते तब जाकर के मेरा क्या निकलता, नेट प्रॉफिट निकलता, जिसको हम यहां लिखे थे। अगर हम इस एनडीएफ का पैसा यहीं पर माइनस कर दें, एनडीएफ माइनस कर दें, तो मेरा नेट प्रॉफिट आएगा। और जब नेट प्रॉफिट निकलेगा उसके बाद ना हमको डिडक्शन मिलता है। तो अगर आप फिर लिखोगे लेस डिडक्शन अंडर सेक्शन 80, अब फिर आप एनडीएफ का पैसा डिडक्शन ले रहे हो, तो एक ही डिडक्शन तुम कितनी बार चार्ज कर रहे हो, तो क्या दो बार लोगे चार्ज? तो ऐसे में हम इसको क्या किए कि हम एक टाइम हम इसको मान लिए कि नहीं ये एक्सपेंसेस अलाउ नहीं है। क्यों? क्योंकि एक बार हम इसको एक्सपेंसेस में माइनस कर देंगे एनडीएफ को, तो एक बार एक्सपेंसेस में भी माइनस कर रहे हैं, और जब माइनस करके नेट प्रॉफिट निकला तो नेट प्रॉफिट के बाद भी हम उसका डिडक्शन ले रहे हैं, तो एक ही एक्सपेंसेस पे कितनी बार डिडक्शन लोगे, दो बार तो नहीं हो सकता। इसलिए हम क्या किए कि यहां पे एनडीएफ को इग्नोर कर दिए ताकि मेरा नेट प्रॉफिट सही आए, और नेट प्रॉफिट एक बार आ गया तो उसके बाद तो डिडक्शन लेना ही है, तो उससे पहले हम डिडक्शन क्यों लें? इस वजह से ध्यान रखिएगा हम एनडीएफ को नेट प्रॉफिट निकालते समय हम क्या कर दिए, इग्नोर कर दिए। कोई भी डिडक्शन नेट प्रॉफिट निकलने के बाद मिलता है, पहले ही नहीं मिल जाता। इसलिए किसी भी तरह का कोई डिडक्शन अगर हमारे profession इनकम दिया हुआ है तो उस डिडक्शन को इग्नोर करिए, क्योंकि नेट प्रॉफिट निकलने के बाद हम डिडक्शन लेते हैं, ना कि प्रॉफिट निकलने से पहले ही हम डिडक्शन ले लेते हैं। इस वजह से उसको इग्नोर कर दिए क्वेश्चन में। ठीक है, ये हो गया क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 15 को देखिए जरा जल्दी जल्दी। अब अब बहुत ज्यादा मेहनत करने का जरूरत नहीं है, उम्मीद करते हैं कि इतना मेहनत करने के बाद आप क्वेश्चन समझ रहे होंगे कि क्वेश्चन में हमको क्या करना है और कैसे करना है। इस क्वेश्चन में देखो, सबसे पहले बोल रहा है कि Ramakrishnan is a chartered accountant, मतलब लगभग क्वेश्चन वैसा ही है। अब उनका डिटेल कुछ इस तरह से दिया हुआ है, पहले एडिशनल को ही पढ़ लेते हैं ताकि बीच बीच में कंफ्यूजन हो जाता है। बोला ऑफिस का जो रेंट है उसमें 3000 through, through paid is not recorded. बोला ऑफिस का जो रेंट है 3000 रुपए का, उसमें से हम 3000 रुपया क्या किए थे, रिकॉर्ड नहीं किए, मतलब पे तो किए लेकिन रिकॉर्ड नहीं हुआ। मतलब कि 3000 हमको इसके साथ और क्या करना है, और रिकॉर्ड करना पड़ेगा क्योंकि रिकॉर्ड छूट गया। मतलब आप इसको बोल सकते हो आउटस्टैंडिंग है।
बोला डेप्रिसिएशन कार पर चार्ज करना है ड्यूरिंग द ईयर कितना, 6000, पूरा डेप्रिसिएशन निकाल के दिया हुआ कार पर। और 30% of the car expenses are relating to the personal purpose, यानी 30% हो गया पर्सनल, तो 70% क्या हो जाएगा, प्रोफेशनल यानी ऑफिशियल हो जाएगा। यानी कार एक्सपेंसेस जितना भी होगा उसका हमको माइनस करना है, लेकिन पूरा नहीं, कितना, 70% माइनस करना है, क्योंकि 30 तो पर्सनल है। अब पर्सनल वाले को हमको क्या करना है, इग्नोर करना है। यहाँ तो सीधा सीधा काम करना है ना, जो एक्सपेंसेस अलाउड है उसको माइनस करो, जो नॉट अलाउड है उसको छोड़ दो, सीधा सा फंडा है। अब यहाँ पे देखो इनकम के नाम पर तुम्हारे पास सबसे पहले क्या है, ऑडिट फीस ऐड कर लोगे। इसके बाद बोला फाइनेंशियल कंसल्टेंसी सर्विसेज ऐड करोगे, है ना, हम कंसल्टेंसी सर्विसेज दे रहे हैं, और कौन सा कंसल्टेंसी है, फाइनेंशियल कंसल्टेंसी सर्विसेज, है ना, तो इसका मतलब ये चार्टर्ड अकाउंटेंट का इनकम है। इसके बाद interest on deposit of bank not allowed, other source. Dividend हमको मिला, यूटीआई से मिले चाहे जहां से भी मिले, है तो डिविडेंड ना, नॉट अलाउड। और अकाउंटेंसी का वर्क है हमारा तो अलाउड है, मतलब इनकम के नाम पर कितना आइटम, तीन, तो तीनों आइटम को इनकम है तो इनकम के नाम पे क्या कीजिएगा, ऐड कर लीजिएगा। इसके बाद एक्सपेंसेस के नाम पर देखो ऑफिस का रेंट माइनस करोगे, स्टाफ का सैलरी माइनस करोगे, चैरिटीज, फिर आ गया वही क्वेश्चन जो भी आपको एनडीएफ समझाए थे, दान दिए तो डिडक्टेबल आइटम है, डिडक्शन मिलेगा, इग्नोर करो अभी। गिफ्ट दिए रिलेटिव को, नॉट अलाउड, पर्सनल एक्सपेंसेस है। सब्सक्रिप्शन किए थे जर्नल्स, ये क्या है, ये अलाउड आइटम है, क्या कीजिएगा, माइनस कीजिएगा। सब्सक्रिप्शन ऑफ जर्नल का मतलब जर्नल एंट्री नहीं है, हाँ, जर्नल का मतलब यहां किससे होगा, मैगजीन से होगा। आप कहेंगे मैगजीन कैसे अलाउड हो जाएगा? देखिए एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, कल बजट पेश हुआ, ठीक, सपोज करो कल 1 फरवरी था 2023, बजट पास हुआ, तो जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है उनके लिए यह बजट बहुत महत्वपूर्ण, बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि बजट पास करना सरकार का काम है, लेकिन उसको इंप्लीमेंट करना, टैक्स कलेक्ट करना, टाइम पे पेमेंट करना, वो तो सबसे ज्यादा काम किसके लिए है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट किसके लिए, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए बहुत बड़ा रोल है ये। अब आप बताओ सुबह से लेकर शाम तक अगर कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट पूरा न्यूज में डूब गया तो Income Tax में टोटल क्या-क्या अमेंडमेंट आया पता चल जाएगा।
और पता चले तो याद रख लेंगे, या कोई प्रूफ है कि हाँ वही चीज होगा। तो ऐसे में जो प्रोफेशनल पर्सन्स होंगे ना, वो हमेशा, बहुत सारी कंपनी भारत में है जो मैगजीन्स तैयार करती है इन चीजों के लिए। बहुत सारा ऐसा कंपनी है जो स्पेशली मैगजीन प्रिंट करता है, मतलब सरकार कोई भी नया नियम चेंज करके लाए एकदम गिद्ध की तरह नजर बना कर रखता है, उसका काम ही वही है। जैसे न्यूज का काम क्या होता है, कहीं भी कोई घटना हो रिपोर्टर बना कर रखा हुआ, तो वैसे ही बहुत सारी ऐसी कंपनी है भारत में जो जर्नल्स और मैगजीन्स तैयार करती है। बिजनेस से रिलेटेड किसी भी तरह का कोई लॉ चेंज हुआ है ना, तो वो उस मैगजीन में उसको अपना जगह देता है। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या करेंगे कि उतना दिन भर न्यूज देखने से अच्छा है कि जर्नल और मैगजीन्स को सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्रिप्शन ले लो, जैसे ही कोई लॉ चेंज होगा जितनी जल्दी हो सके प्रिंट होके तुमको क्या होगा, मिल जाएगा। फायदा यह है कि जब भी हम कभी फंसेंगे जर्नल्स उठा के देख लेंगे, मैगजीन्स देख लेंगे, हमको क्लियर हो जाएगा। तो ये जर्नल उनके काम से रिलेटेड एक्सपेंसेस है कि नहीं है, तो इसलिए ये एक्सपेंसेस क्या होगा, अलाउड है। Drawings not allowed. Car expenses चौबीस हजार का है, लेकिन आपको बोला था कि जो कार एक्सपेंसेस है वो प्रोफेशनल के लिए कितना होता है, सेवेंटी परसेंट। तो जो कार एक्सपेंसेस चौबीस हजार का है उसका सत्तर परसेंट निकालिएगा, जो अमाउंट आएगा उसको क्या करना, माइनस कर लेना। हाउस होल्ड एक्सपेंसेस पर्सनल है, छोड़ दीजिए। एनएससी परचेज किया, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट उसको बोलते हैं। एनएससी, एनएससी परचेज किया, एनएससी क्या होता है, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट होता है। सर ये कहां मिलता है, ऐसा तो हम कभी सुने ही नहीं है। देखो पोस्ट ऑफिस का नाम सुने, पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस का काम क्या था, चिट्ठी भेजना, यही काम था। लेकिन आप में से कितने लोग अब चिट्ठी लिखते हैं? आप तो लिखे भी नहीं होंगे कितना लोग आप में से, है ना, लिखे आज तक चिट्ठी? आजकल तो लोग लव लेटर लिखना बंद कर दिया, तुम चिट्ठी कहां से लिखोगे? तो कहीं ना कहीं अब टेक्निकल टेक्नोलॉजी इतना एडवांस्ड है कि लोग चिट्ठी लिखने तो जाएगा नहीं। अब आप सोचो कि जब हम चिट्ठी नहीं लिख रहे हैं तो पोस्ट ऑफिस का हालात क्या हुआ होगा, खराब होना शुरू हो गया होगा। लेकिन चूंकि ये सरकारी उपक्रम था, सरकार का एक इंस्टीट्यूशन है जो सरकार उसको चलाना चाहती है, बंद नहीं करना चाहती, क्योंकि भारत में बैंक से भी पुराना इतिहास कहीं ना कहीं किसका रहा है, पोस्ट ऑफिस का रहा है। बैंक से ज्यादा ब्रांच है, गांव-गांव तक तो उसका पहुंच है, मतलब बहुत ऑप्शन, बहुत अच्छा चीज है। तो सरकार ने यह डिसाइड किया कि आखिर पोस्ट ऑफिस को हम जिंदा कैसे रखें। तो पोस्ट ऑफिस में कुछ फंड इशू किया गया सरकार की तरफ से। उस फंड में से एक ऑप्शन था पैसा इन्वेस्टमेंट करने का एक तरीका था जिसको आप बोलते हो NSC, national saving certificate. Actual में ये क्या है, एक तरह का सर्टिफिकेट है। जैसे सपोज करो आपको दस हजार रुपया इन्वेस्ट करना है, दस हजार रुपया इन्वेस्ट करना है, आप जाइए पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस में जो लोग बैठे होंगे उनको कहिएगा कि हमको दस हजार का एनएससी चाहिए, दस हजार का नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट चाहिए। वो आपसे क्या करेगा, दस हजार रुपया डिपॉजिट लेगा और दस हजार रुपए का ही एक सर्टिफिकेट आपको क्या करेगा, इशू कर देगा। अगर आपको एक लाख का एनएससी लेना है तो दस हजार वाला तुमको दस ठो एनएससी दे देगा। अगर आपको दस लाख का एनएससी लेना है तो दस दस हजार रुपया वाला सौ गो या हजार गो एनएससी दे देगा, है ना। मतलब उसमें ना आपके अकॉर्डिंग वो नहीं छपता, दस हजार, बीस हजार, पचास हजार, एक लाख का वो प्रिंटेड जैसे नोट होता वैसे ही आपको प्रिंटेड मिलेगा डॉक्यूमेंट। बस जाइए, पैसा दीजिए, तुम्हारे नाम से वो एनएससी इशू हो जाएगा। आप उसको सर्टिफिकेट को लेकर संभाल के घर में रखिए, तिजोरी में बंद करके। जितने साल के लिए वो एनएससी आपने लिया होगा, जैसे पांच साल के लिए एनएससी खरीदे, पांच साल बाद उसी पोस्ट ऑफिस में जाइए, अपना उस डॉक्यूमेंट को जमा कीजिए और उस जमा करने के बदले में आपको क्या होगा, एक अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। और एनएससी कोई खरीदेगा क्यों, उससे बढ़िया हम एफडी कर देंगे, बैंक में फिक्स डिपॉजिट कर दें, पोस्ट ऑफिस में क्यों जाए हम। इसलिए तो ध्यान रखना कि अगर आप फिक्स डिपॉजिट करते हो और फिक्स डिपॉजिट पर जो इंटरेस्ट मिलता है वो इंटरेस्ट टैक्सेबल हो जाता है, टैक्सेबल इनकम में काउंट होता है। लेकिन वही चीज जब आप एनएससी खरीदेंगे और एनएससी से जो इंटरेस्ट मिलेगा वो पैसा क्या होगा, टैक्स फ्री हो जाएगा। लगाओगे कि नहीं लगाओगे पैसा? इससे देखो दो फायदा मिला, एक बैंकिंग इंडस्ट्रीज के ऊपर लोड थोड़ा कम हुआ, और दूसरा फायदा यह मिला कि जो पोस्ट ऑफिस डूब रहा था, बंद होने की स्थिति में था, तो उसको फिर से क्या किया गया, एक तुमको ऑफर दिया गया। तो आप क्या करोगे, आप बैंक छोड़ करके, आप बैंक में जब भी आपको फिक्स डिपॉजिट करना होगा तो आपको एक अल्टरनेटिव ऑप्शन मिल गया, आपको एक अच्छा ऑप्शन मिल गया कि भाई टैक्स भी नहीं लगेगा, इंटरेस्ट भी फ्री है और अच्छा खासा रिटर्न। मतलब बैंक में जो आपको फिक्स डिपॉजिट पे इंटरेस्ट मिलेगा उससे कहीं ना कहीं हम ये नहीं बोल सकते कि कितना परसेंट ज्यादा मिलेगा, क्योंकि तो फ्लैक्चुएट होता है हमेशा। तो बैंक में जो इंटरेस्ट मिलता है इन जनरल हमेशा आप देखेंगे कि उसमें आधा एक परसेंट हमेशा क्या होता है, एनएससी पे ज्यादा ही इंटरेस्ट मिलता है। मतलब कहीं ना कहीं आप ज्यादा इंटरेस्ट के लालच में जाओगे, ज्यादा टैक्स सेविंग के लालच में जाओगे। और रहा बात सिक्योरिटी का, तो एनएससी का गारंटी कौन लेता है, भारत सरकार ही लेता है, तो हंड्रेड परसेंट सेफ भी हो गया, डूबने का भी चांस नहीं। मतलब सिक्योर भी है, टैक्स सेविंग भी है, ज्यादा इंटरेस्ट भी है। अगर ये तीन एडवांटेज हम दे रहे हैं तो ऑब्वियसली तुम दौड़ दौड़ जाओगे। समझ रहे हो बात? अब एनएससी में जो पैसा लगा रहे हो उसका इंटरेस्ट भी एग्जेम्प्ट होगा, और एनएससी में जो पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं आपको टैक्स में क्या होगा, रिबेट मिलेगा। मतलब आप इसको एक तरह का डिडक्शन मान सकते हो, इसलिए हम उसको क्या करेंगे, इग्नोर कर देंगे। बाकी और तो कुछ बचा नहीं, प्लस माइनस कर लीजिएगा तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन भी आपका सॉल्व हो जाएगा।